जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन Airforce यानी कि भारतीय वायुसेना के तरफ से ट्रेड्समैन पदों पर जो आपका भर्ती रिलीज किया गया है, इसका फॉर्म आप सभी कैसे फिल कर सकते हैं और साथ ही साथ इसमें कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जो है आपको साथ में अटैच करके भेजना है और कहां पर जो है आपको फॉर्म अप्लाई करके सेंड करना है। आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको बताएंगे, यानी कि फॉर्म अप्लाई आपको कैसे करना है, कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले तो आप सभी को पता है, मैंने पिछले वीडियो में इस भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स बताए थे, यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, लेकिन यहाँ पे एक बार और शॉर्ट में आप सभी को डिटेल्स बता देते हैं। इसकी जो लास्ट डेट है वह 25 अक्टूबर 2022 है और इसमें जो आपका वैकेंसी है वो आप सभी यहाँ पर देखेंगे ट्रेड्समैन के अंतर्गत काफ़ी सारे पोस्ट है। जैसे कि यहाँ पे आप सभी को बता दें, यहाँ पे दो जो है आपका स्ट्रीम के अंतर्गत वैकेंसी है। एक आपका हॉस्पिटलिटी के अंतर्गत है, यानी कि हॉस्पिटलिटी स्ट्रीम के अंतर्गत, जिसमें कुक एंड मेस वेटर का पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, और एक जो है हाउस कीपिंग स्ट्रीम के अंतर्गत, तो इसमें जो है सफाई वाला, lascar, washer up, water carrier, barber, dhobi, mochi, tailor and watchman. तो यहाँ पे अगर आप सभी कुक एंड मेस वेटर यानी कि कुक या मेस वेटर के लिए अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपको जो है हॉस्पिटलिटी स्ट्रीम के अंतर्गत फॉर्म फिल करना होगा। और जो भी कैंडिडेट सफाई वाला, lascar, washer up, water carrier, barber, dhobi, mochi, tailor and watchman, इनके लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपको हाउस कीपिंग स्ट्रीम के अंतर्गत फॉर्म फिल करना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो बात करते हैं फॉर्म का जो PDF है, आप सभी को इसके बारे में बता दें। ये रहा इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं, और इसी फॉर्म को जो है आपको फिल करके सेंड करना है। तो सबसे पहले तो आप सभी को बता दें, ये फॉर्म जो है आप सभी कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो इसे डाउनलोड करने का जो लिंक है, यानी कि जो ये फॉर्म का एप्लीकेशन फॉर्म का जो PDF है उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट जो है इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, या आप सभी हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जाकर जो है इस फॉर्म को वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या इसके अलावा ऑनलाइन सरकारी जॉब.com आप सभी गूगल में टाइप कीजिएगा और फर्स्ट में जो है air force vacancy related post आएगा, वहां पे क्लिक करके भी इस फॉर्म को जो है उस पोस्ट से डाउनलोड कर सकते हैं। डायरेक्ट इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद आपको जो है किसी भी साइबर कैफे में जाना है और वहां से जो है इसका प्रिंट आउट ले लेना है। ये दो पेज का जो है फॉर्म है, एक पेज ये है और एक पेज ये है, तो दो पेज में जो है आपका ये फॉर्म का जो है PDF आ जाएगा। और उसके बाद जो है प्रिंट आउट ले लेने के बाद आपको इस फॉर्म को फिल करना है। लेकिन फॉर्म फिल करने से पहले एक इम्पोर्टेंट जानकारी आपको यहाँ पे बता दें कि एड्रेस जो है यानी कि कहाँ पे आपको फॉर्म सेंड करना होगा।
तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हॉस्पिटलिटी स्ट्रीम के अंतर्गत जो है कुक एंड मेस वेटर का है और हाउस कीपिंग के अंतर्गत ये सभी पोस्ट है। तो यहाँ पर देख लीजिए पोस्टल जो एड्रेस है आपका, यहाँ पे 5 पोस्टल एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। लेकिन आप सभी को बता दें, अगर आप सभी कुक एंड मेस वेटर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आप सभी यहाँ पर देखेंगे 2 स्ट्रीम अवेलेबल में आप सभी यहाँ पर देखेंगे हॉस्पिटलिटी एंड हॉस्पिटलिटी। तो यहाँ पे ये 2 एड्रेस जो आप देख रहे हैं कुक एंड मेस वेटर, यहाँ पे आप सभी देख लीजिए कुक एंड मेस वेटर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इस एड्रेस या इस एड्रेस, इन दोनों में से किसी एड्रेस पर जो है आप सभी फॉर्म सेंड कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग ये दोनों एड्रेस में से किसी भी एड्रेस पर आपको फॉर्म फिल करके जो है सेंड कर सकते हैं। लेकिन जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सफाई वाला, lascar, washer up, water carrier, barber, dhobi, mochi, tailor and watchman, इनके लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं इस पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे स्ट्रीम अवेलेबल में देखेंगे इस जो आप एड्रेस देख रहे हैं इस एड्रेस को छोड़कर, यानी कि इस एड्रेस को छोड़कर बाकी जितने भी यहाँ पे एड्रेस है इनमें से किसी भी एड्रेस पर आप फॉर्म इसका सेंड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हाउस कीपिंग का जो स्ट्रीम है वो अवेलेबल है, लेकिन इस एड्रेस पर केवल जो है हॉस्पिटलिटी का जो है स्ट्रीम आपका अवेलेबल है। तो ये जो है आपको ध्यान में रखना है। अब चलिए यहाँ पे फॉर्म फिल करते हैं। लेकिन फॉर्म फिल करने से पहले तो आप सभी को डॉक्यूमेंट इसमें बता दें कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जो है आपको लगेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो क्लास 10th का जो है सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, क्योंकि इसकी जो क्वालिफिकेशन है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, वह मात्र 10th पास रखा गया है। यानी कि सिंपली अगर आप 10th पास है किसी भी बोर्ड से तो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार के एक्सपीरियंस जो है नहीं मांगा गया है। तो आप में से जितने भी स्टूडेंट होंगे लगभग सभी के पास 10th का सर्टिफिकेट होगा, तो डेफिनेटली आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें डॉक्यूमेंट कौन कौन सा आपको जो है तैयार करके रखना है, क्योंकि अटैच करके आपको सेंड करना होगा। तो 10th का सर्टिफिकेट एक होना चाहिए और इसके अलावा पासपोर्ट साइज जो है एक फोटोग्राफ जो है आपको जो फॉर्म है उस पर लगाना होगा, जो कि जुलाई 2022 के पहले का नहीं होना चाहिए, यानी कि रिसेंट जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। और इसके अलावा आप सभी को बता दें 18 बरस से अगर आपको कम है तो कांस्टेंट सर्टिफिकेट लगाना होगा, तो उसका भी PDF इसी में दिया गया है। लेकिन अगर आप 18 से एबव है तो इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा एक आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड लगा दीजिएगा। और इसके अलावा एक और डॉक्यूमेंट आपको बता दें, कैरेक्टर सर्टिफिकेट अगर आपके पास है जो कि 6 मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, जो कि आपका पंचायत या प्रिंसिपल ऑफ स्कूल के द्वारा इशू किया गया हो, तो आप सभी इसे भी लगा सकते हैं। लेकिन जिस भी कैंडिडेट के पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है वो जो है विदाउट कैरेक्टर सर्टिफिकेट का भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सेंटर पर जो है जब आपका रैली होगा उस समय लेकर जाना होगा।
इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बता दें, यहाँ पे जो है जब आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा तो साथ में जो है सेल्फ एड्रेस्ड इन्वेलप यानी कि एक अलग से इन्वेलप भी आपको वहाँ पे लगाना होगा, यानी कि अटैच करना होगा फॉर्म के साथ, जिस पर 10 रुपया का स्टैंप जो है लगा होना चाहिए। और ये इन्वेलप इसलिए मांगा जाता है ताकि उसी इन्वेलप में जो है एडमिट कार्ड जो है रिटन टेस्ट का जो आपका एडमिट कार्ड है वो सेंड किया जाता है। तो यहाँ पर देख लीजिए आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी यहाँ पर देखेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर, तो इसे जो है आपको ब्लैंक छोड़ देना है क्योंकि ये CSB द्वारा जो है फिल किया जाएगा। स्ट्रीम अप्लाइड फॉर यानी कि कौन से स्ट्रीम के अंतर्गत आप फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया है कि कुक एंड मेस वेटर के लिए अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इसका जो स्ट्रीम है हॉस्पिटलिटी जो है स्ट्रीम है। तो अगर आप सभी कुक एंड मेस वेटर के लिए करते हैं तो हॉस्पिटलिटी जो है आपका स्ट्रीम यहाँ पे फिल होगा। लेकिन अगर कुक एंड मेस वेटर को छोड़कर बाकी जितने भी पोस्ट है उनके लिए करते हैं तो यहाँ पे हाउस कीपिंग जो है आप सभी यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट नंबर में जो है नेम ऑफ the applicant यानी कि अप्लीकेंट का यहाँ पे नेम पूछा जा रहा है। तो आपका जो भी नेम है उसे जो है कैपिटल लेटर में यहाँ पे आपको फिल करना है, स्मॉल में नहीं फिल करना है, कैपिटल लेटर में आप सभी फिल कीजिएगा। इसके बाद आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपका फादर्स का नेम क्या है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके अलावा आपका फादर का प्रोफेशन क्या है, तो यहाँ पे फादर के प्रोफेशन में जो है आप सभी के पिताजी क्या करते हैं, किसान है या बिजनेसमैन है, जो भी है, या कहीं पर जॉब करते हैं गवर्नमेंट सेक्टर में, तो उसका डिटेल्स जो है यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आपके फादर किसान है तो फार्मर यहाँ पे सीधे लिख दीजिएगा। आप अपने अकॉर्डिंग जो है आपके पिता का जो भी प्रोफेशन है उसको यहाँ पे मेंशन करना है। मदर्स नेम जो है आपको यहाँ पे देना है। इसके बाद 3 नंबर पर अगर आप में देखेंगे डेट ऑफ बर्थ जो है आपसे मांगा जाएगा, तो 10th के सर्टिफिकेट पर जो आपका डेट ऑफ बर्थ दिया है वही सेम डेट ऑफ बर्थ आपको देना है, यानी कि 10th के सर्टिफिकेट के साथ वो डेट ऑफ बर्थ आपका मैच होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे age as and date of application. तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट जानकारी आपको बता दें कि यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जिस दिन से इसका फॉर्म शुरू हुआ है उस दिन तक आपका एज जो है कितना हुआ है, यानी कि कितने ईयर्स एंड कितने मंथ। तो यहाँ पे ईयर्स एंड मंथ जो है आपसे पूछा जा रहा है। तो इसके लिए यहाँ पे आपको बता दें इसका फॉर्म जो है 16 और यहाँ पे 10 16 अक्टूबर 2022 से जो है इसका फॉर्म शुरू हुआ है। और मान लीजिए कि आपका जो है यानी कि 16 अक्टूबर 2022 तक आपका कितना एज हो जाएगा वो जो है आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो जैसे कि मान लीजिए अगर आपका डेट ऑफ बर्थ जो है 18 जनवरी 2022 है, यहाँ पे 18 जनवरी 2000 है, क्योंकि 2000 अगर आपका 18 2000 जो है आपका डेट ऑफ बर्थ है 18/1/2000, तो आप इसमें से जो है माइनस कीजिएगा, जितना आएगा उतना ईयर्स जो है, जैसे कि यहाँ पे 22 हो जाएगा और यहाँ पे 9 हो जाएगा और यहाँ पे 1 हो जाएगा। तो यानी कि 9 मंथ जो है आपका और 22 साल जो है और 1 डे जो है आपका क्या हुआ, एज हुआ। तो यहाँ पे जो है आप अपना ईयर्स और केवल मंथ ही आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो यहाँ पे 16/1/2022 तक कितना एज होगा वो आपको केवल 16 अक्टूबर 2022 तक कितना एज होगा वो केवल आपको यहाँ पे देना है। इसके अलावा नेशनलिटी में जो है आप सभी इंडियन यहाँ पे फिल कीजिएगा। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस में अनमैरिड आपको करना है। बॉडी टैटू में यस या नो, अगर आपके बॉडी में कोई टैटू है तो आप यस कीजिएगा, अन्यथा नो करना है। एड्रेस में जो है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस जो भी एड्रेस है, यानी कि आप जहाँ पे रहते हैं वो आपको जो है यहाँ पे फिल करना है। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और परमानेंट एड्रेस। तो देखिए यहाँ पे अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट दोनों सेम है तो दोनों सेम यहाँ पे फिल कीजिएगा। अगर आप सभी आपका परमानेंट एड्रेस कहीं और है और आप रहते कहीं और है तो वो भी अलग अलग यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं। तो परमानेंट में आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो दीजिएगा, कॉरेस्पॉन्डेंस में जहाँ पर आप रहते हैं उसका डिटेल्स दे सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट का परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम ही रहता है। इसके बाद दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल्स आपको देना है। तो यहाँ पे सिंपली जो है क्लास 10th में जो है आपका क्या जो है बोर्ड था, कौन सा बोर्ड से आप 10th पास किए हैं उसका सर्टिफिकेट नंबर, और अगर आप सभी 12th pass out है तो उसका बोर्ड का नेम और सर्टिफिकेट नंबर दे सकते हैं। 12th पास नहीं है तो इसे ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों 10 नंबर में देखेंगे लैंग्वेज आपसे पूछा जा रहा है कि आप जो है language you can read and write, यानी कि कौन कौन से लैंग्वेज को आप रीड एंड राइट कर सकते हैं। तो आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट जो है हिंदी जानते ही होंगे और उसके अलावा इंग्लिश, तो हिंदी और इंग्लिश यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। अगर आप सभी इसके अलावा कोई और लैंग्वेज जानते हैं, जैसे कि इंग्लिश आपको नहीं पता है, दूसरा कोई लैंग्वेज पता है, तो वो जो है यहाँ पे आप सभी दे सकते हैं। सिंपली आप यहाँ पे हिंदी इंग्लिश फिल कर दीजिएगा। इसके बाद डिटेल्स ऑफ पास्ट सर्विस, तो पहले अगर आप कहीं पे जॉब किए हैं तो उसका डिटेल्स आप दे सकते हैं। अगर आप एक फ्रेशर है, कहीं पर पहले जॉब नहीं किए हैं तो इसे ब्लैंक छोड़ देना है। प्रेजेंट ऑक्यूपेशन, अगर आप अभी प्रेजेंट के समय में कोई काम करते हैं, कहीं पे जॉब या कुछ भी करते हैं तो उसका डिटेल्स दे सकते हैं, अन्यथा इसे ब्लैंक छोड़ देना है। इसके बाद दोस्तों 13 नंबर में देखेंगे अगर आपके जो फादर है, यानी कि आपके जो पिताजी है पहले से अगर रिटायर्ड है या सर्विंग है इंडियन एयरफोर्स में, तो उसका डिटेल्स जो है आप सभी यहाँ पे बता सकते हैं। इसके बाद दोस्तों 14 नंबर में यहाँ पे इसको जो है सिंपली आपको छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे वैसे स्टूडेंट के लिए है जिनके पिताजी है पहले से इंडियन एयरफोर्स में जॉब कर रहे हैं या रिटायर हो चुके हैं, वैसे कैंडिडेट का यहाँ पे जो है अगर आपके और फादर जो है पहले से जॉब कर रहे हैं या रिटायर हो चुके हैं या अभी प्रेजेंट टाइम में जॉब कर रहे हैं तो उनका डिटेल्स यहाँ पे आप दे सकते हैं। इसके बाद experience if any in the stream applied for, तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि कुक एंड मेस वेटर का वैकेंसी है और इसके अलावा सफाई वाला काफ़ी सारे पोस्ट के लिए आपका भर्ती है। तो अगर आप जिस भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट से रिलेटेड अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो कितने ईयर का एक्सपीरियंस है या कितने मंथ का एक्सपीरियंस है। जैसे कि मान लीजिए 1 ईयर का एक्सपीरियंस है तो 1 ईयर आप सब यहाँ पे दे दीजिएगा। अगर 6 मंथ का है तो 6 मंथ भी आप सब यहाँ पे लिख सकते हैं। और attach the copy of certificate as proof, तो उसका सर्टिफिकेट भी डेफिनेटली होगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो सर्टिफिकेट होगा, तो उसको जो है साथ में अटैच करना होगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो इसे सिंपली ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, इसमें कुछ भी फिल नहीं करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे सर्टिफिकेट बाय एप्लीकेंट, तो सिंपली यहाँ पे आपको अपना डेट जो है मेंशन कर देना है जिस दिन आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, और सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट, आपका सिग्नेचर जो भी है आप यहाँ पे कर दीजिएगा। इसके बाद कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जो है आप फॉर्म में सेंड कर रहे हैं अटैच करके, तो क्लास 10th का सर्टिफिकेट तो डेफिनेटली आप सेंड करेंगे क्योंकि ये अनिवार्य है। यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ एक्सपीरियंस, तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आपको यस करना है, अन्यथा सिंपली इसमें नो कर दीजिएगा। और character certificate not older than 6 month, तो यहाँ पे जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है 6 मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास है तो यस कीजिएगा, अन्यथा आपको नो यहाँ पे कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताए थे कांस्टेंट सर्टिफिकेट के बारे में, जो भी कैंडिडेट 18 बरस से कम एज का है तो उनके लिए यहाँ पे कांस्टेंट सर्टिफिकेट जो है फिल करना होगा और इसी भी सेंड करना होगा, यानी कि इस पेज को भी आपको सेंड करना होगा। तो यहाँ पे आपका फादर्स का नेम या आपके मदर्स का नेम, आपका जो भी गार्जियन है वो आपको यहाँ पे देना है और आप जो है आप अपने जो है नाम यहाँ पे दीजिएगा। और इसके बाद आपका साइन यहाँ पे होना चाहिए, डेट, और यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर है अप्लीकेंट पेरेंट्स या लीगल गार्जियन, तो जो आपके पेरेंट्स है यानी कि आपके जो भी गार्जियन है, आपके मदर या फादर, उनका जो है सिग्नेचर और डेट यहाँ पे मेंशन करना है। अगर आपका एज 18 से कम है तो, 18 से कम नहीं है तो इसे जो है आपको फील नहीं करना है, इसे ब्लैंक आपको छोड़ देना है। इसके बाद दोस्तों कांस्टेंट सर्टिफिकेट बाय कैंडिडेट, यहाँ पे 4 candidate above 18 years of age, तो अगर आप 18 साल से ज़्यादा है तो आप में से जितने भी स्टूडेंट होंगे मैक्सिमम 18 साल से ज़्यादा ही होंगे। तो यहाँ पे सिंपली आप सभी अपना नाम दीजिएगा और यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट और डेट, जिस डेट को आप फॉर्म फिल कर रहे हैं वो डेट यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा, 18 बरस से जो ज़्यादा एज के स्टूडेंट है। इसके बाद दोस्तों ये ऑप्शनल है तो इसे आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है, इसे ब्लैंक छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे एडमिट कार्ड का सेक्शन है तो इसे जो है आप सभी फिल कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं। तो स्ट्रीम अप्लाइड फॉर, या आपका स्ट्रीम क्या है, हाउस कीपिंग है या हॉस्पिटलिटी है, वो जो है आपसे यहाँ पे दीजिएगा, दोनों में से जो भी है। स्ट्रीम का नाम देना है, पोस्ट का नाम नहीं।
नेम आपको यहाँ पे देना है, Aadhaar card number, father's name, address, post, district, state, pin code, तो ये सभी डिटेल्स यहाँ पे दे दीजिएगा। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, तो इसे आपको ब्लैंक छोड़ देना है, ठीक है, क्योंकि ये जानकारी जो है जो इंडियन एयरफोर्स है उनके द्वारा दिया जाएगा, बोर्ड के द्वारा। और डेट एंड टाइम ये सभी इसे आपको ब्लैंक छोड़ना है और ये भी ब्लैंक छोड़ना है, क्योंकि ये जो है आपको फिल नहीं करना है, ये बोर्ड के द्वारा फिल किया जाएगा। और यहाँ पे भी फोटो आप सभी एक लगा दीजिएगा पासपोर्ट साइज का। इसके बाद दोस्तों आप सभी देखेंगे ये जो है सिग्नेचर जो है और प्रेसिडिंग ऑफिसर, तो ये आपको नहीं करना है। यहाँ पे डेट जो है ये भी आपको मेंशन नहीं करना है, यानी कि इसमें जो है 5 6 जो आप देख रहे हैं इसे जो है आपको फिल नहीं करना है और नीचे भी कुछ नहीं फिल करना है। तो ये जो है इतना ही आपको फिल कर देना है। और उसके बाद जो है फिल करके आपको साथ में, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा इसमें। डॉक्यूमेंट में तो आप सभी को बता दें 10th का सर्टिफिकेट होना ही चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको दो जो है एक एडमिट कार्ड वाले सेक्शन और एक जो फॉर्म का सेक्शन है वहाँ पे आपको लगाना है, और साथ में एक फ़ोटो आप भेज भी सकते हैं, हालांकि यहाँ पे मांगा नहीं गया है। और इसके अलावा जो है एक आईडी प्रूफ आप सभी लगा दीजिएगा, आधार कार्ड। अगर आपके पास कैरेक्टर है, यहाँ पे आपको बता दें कैरेक्टर है तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है आप सभी यहाँ पे लगा सकते हैं, नहीं है तो कोई भी बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कैरेक्टर, लेकिन कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है जब document required for verification during selection test, तो आपके एग्जाम सेंटर पर जब इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा उस समय कैरेक्टर आपसे मांगा जाएगा। अगर अभी आपके पास नहीं है तो विदाउट कैरेक्टर का भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आप जाएंगे एग्जाम सेंटर पर उस समय कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों इस तरह से आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं कि फॉर्म आपको सेंड कैसे करना है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि इसमें जो एड्रेस यहाँ पे दिया गया है इसमें से किसी भी एड्रेस पर जो है आप सभी फॉर्म फिल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मेस वेटर कुक के लिए करते हैं तो इन दो एड्रेस में से किसी एक पर भेज सकते हैं। और अगर आप सभी मेस एंड कुक को छोड़कर बाकी जितने भी पोस्ट है उनके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस एड्रेस को छोड़कर इनमें से किसी भी एड्रेस पर जो है सेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे ड्रॉप बॉक्स का आपको यहाँ पे बता दें, ड्रॉप बॉक्स का मतलब ये है कि डायरेक्ट जो है आप सभी यहाँ पे जो ये एड्रेस दिया गया है यहाँ पे आप सभी अपना फॉर्म फिल करके जाकर ड्रॉप बॉक्स कर सकते हैं, यानी कि डायरेक्ट वहाँ पे जो है आप सभी दे सकते हैं। तो ये जो है दिल्ली कैंट का यहाँ पे एड्रेस है, जो कि आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट अलग अलग स्टेट के होंगे। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो डायरेक्ट ड्रॉप बॉक्स भी कर सकते हैं, और नहीं तो आप नॉर्मल कहीं जगह पर रहते हैं तो सिंपली जो है आप सभी पोस्ट ऑफिस के थ्रू जो है इसका फॉर्म अप्लाई करेंगे। और फॉर्म जो है आप सभी को बता दें स्पीड पोस्ट के माध्यम से या नॉर्मल पोस्ट के माध्यम से या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से, तो इन तीनों में से किसी के माध्यम से आप सभी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मेंशन नहीं है कि कौन कौन से पोस्ट के माध्यम से जो है आपको करना है। तो speed post, normal post, register post, इनमें से किसी के माध्यम से आप सभी कर सकते हैं। पर्सनली जो हम प्रीफर करेंगे आप सभी को स्पीड पोस्ट के माध्यम से करने के लिए, क्योंकि इससे जल्दी जो है आपका फॉर्म वहाँ पे पहुँचेगा एड्रेस पर। और इसकी लास्ट डेट जो है 25 अक्टूबर 2022 है। तो अगर आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द कर दीजिए, क्योंकि समय जो है इसमें ज़्यादा नहीं दिया गया है। और इसका फॉर्म 16/10/2022 से आपका शुरू किया गया है। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए और इसका फॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।